हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको यानी कि हमारे प्यारे के ट्वेल्व के बच्चों को जो किंडरगार्टन से क्लास 12 तक CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई कर रहे हैं, हम उन्हें प्रोवाइड कराते हैं 100% free of cost high quality educational videos, जिनकी मदद से आप अपनी हर सब्जेक्ट की पढ़ाई बिंदास होकर बढ़िया तरीके से कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हो, कंप्लीट कर सकते हो अपना पूरा सिलेबस, पूरा का पूरा कोर्स हर सब्जेक्ट का हमारे साथ। सारे सब्जेक्ट्स के, सारे क्लासेस के, सारे सब्जेक्ट्स के, सारे चैप्टर्स के वीडियोस प्लेलिस्ट के फॉर्मेट में अरेंज करके रख दिए गए हैं। आप आइए बढ़िया पढ़ाई कीजिए। हिंदी मीडियम के बच्चे जो कक्षा 6 से कक्षा 12वीं तक की किसी भी कक्षा में पढ़ाई कर रहे हैं और चाहते हैं कि उनको बेस्ट वाली पढ़ाई मिले, क्वालिटी एजुकेशन मिले, बेस्ट वाले नोट्स मिले, एवरीथिंग, ध्यान से सुन लो बेटा, तो जल्दी से चले जाओ Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर, जहां UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड, 5 स्टेट बोर्ड्स के बच्चों को बहुत शानदार तरीके से केटर किया जाता है, पढ़ाया जाता है free of cost high quality education के द्वारा। अब बच्चों अगर तुमको नोट्स की आवश्यकता है, मान के चलो किसी इंग्लिश मीडियम के बच्चे को या हिंदी मीडियम के बच्चे को जो क्लास 6 से लेकर 12 तक की किसी भी क्लास में पढ़ रहा है, नोट्स चाहिए, तो बेटा Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट जो है www.magnetbrains.com या हमारी एप्लीकेशन पर आप विजिट करो और आपको हमारी ऐप और, अ, वेबसाइट दोनों पर क्लास 6 से 12 English medium and Hindi medium all subjects के डिटेल्ड नोट्स जो एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए हैं मिलेंगे। डाउनलोड करना उनको पीडीएफ फॉर्मेट में और अपनी पढ़ाई बढ़िया करना। This side Zeeshan, your maths mentor, आप सभी का स्वागत करता हूं इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर, इस अमेजिंग सेशन में। इस सेशन में, इस वीडियो में बेटा अपन क्या सीखने वाले हैं सर? हम exercise 4.4 को खत्म करने जा रहे हैं। We are going to end this exercise और इसको खत्म करेंगे बहुत सभ्यता के साथ। आखिरी चार क्वेश्चंस है 15, 16, 17, 18, 15, 16, 17, 18। तो डिटेल देखेंगे इनका सोल्यूशन, ठीक है? बने रहो और बढ़िया तरीके से सारे वीडियोस देखो, अपनी पढ़ाई करो यार, मस्त जियो और मस्त जीने दो सबको, ठीक है? डन सर। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 15, पढ़ते हैं। I guess ये वीडियो 40-45 मिनट से ज्यादा का नहीं होगा, मतलब मेरी उम्मीद तो है, और ज्यादा चला जाए तो भाई I am really very sorry, पर मेरा जो कॉन्सेप्ट, मेरा जो फोकस है ना, वो क्वालिटी एजुकेशन, क्वालिटी एक्सप्लेनेशन पे है, ठीक है? मैट्रिक्स ए ये दिया गया है, show that this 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 is equal to 0। ये बड़ा क्वेश्चन है क्योंकि मैट्रिक्स जो दिया गया है, पहली बात तो वो थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स है, तो बड़ा मैट्रिक्स है, कैलकुलेशन बढ़ी जाएगी। दूसरी बात है भैया ए क्यूब भी निकालना है तो और बड़ी कैलकुलेशन जाएगी। मेरी बात सुनो, देखो हमारे पास ये प्रूव करने के लिए है कि ए क्यूब, ठीक है, माइनस सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है, ठीक है, उसके बाद दिया है बेटा प्लस का फाइव ए, प्लस का फाइव ए, और फिर दिया गया है प्लस का इलेवन आई, प्लस का eleven into I is equal to zero हमें प्रूव करना है, इज इक्वल टू जीरो हमें प्रूव करना है। मेरी बात सुनो ध्यान से जी सर। बेटा ए दिया गया हमको, हमारे पास ए है, तो हमें फाइव इंटू ए निकालने में कोई दिक्कत नहीं होगी, इलेवन इंटू आई निकालने में कोई दिक्कत नहीं होगी, हमें ए स्क्वायर निकालना पड़ेगा, ए क्यूब निकालना पड़ेगा। तो पहला काम है ए स्क्वायर निकालना। चलो ए स्क्वायर निकालते हैं, ठीक है, डन सर। देखो ए स्क्वायर का मतलब होता है मैट्रिक्स ए का ए से ही मल्टीप्लाई। तो सर करेंगे, चलो वन वन वन, ठीक है सर, वन टू माइनस थ्री, ठीक है सर, टू माइनस वन और थ्री, ठीक है, ये हो गया मैट्रिक्स ए, है ना, ए का ए से मल्टीप्लाई, तो ए से मल्टीप्लाई कर देते हैं सर, ठीक है, one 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 two minus three two minus one and three, done, yes sir. अब सुनो <clears throat> मेरी बात सुनो, जब एक मैट्रिक्स खुद से मल्टीप्लाई होता है, ध्यान से सुनना, और दोनों स्क्वायर मैट्रिक्स हैं ऑब्वियसली, थ्री इंटू थ्री, थ्री into three, तो अपना आंसर भी थ्री इंटू थ्री वाला मैट्रिक्स ही आएगा। आंसर क्या आएगा सर? थ्री इंटू थ्री वाला स्क्वायर मैट्रिक्स, ठीक है, डन सर। तो अपन ने थ्री इंटू थ्री वाला स्क्वायर मैट्रिक्स लिख दिया, यानी कि सर यहां आएगा समथिंग, यहां आएगा समथिंग और यहां आएगा समथिंग, यहां आएगा समथिंग, यहां आएगा समथिंग और यहां आएगा समथिंग, यहां आएगा समथिंग, यहां आएगा समथिंग और यहां आएगा समथिंग, ठीक है, नौ चीजें आएंगी। चलो तो मल्टीप्लाई शुरू करते हैं बेटा, इजीली इजीली हो जाएगा सर ये, ठीक है, समझ रहे हो। पहले आपको ये मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे बेटा, ये मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इस वाले से, है ना, इससे, ठीक है सर। वन इंटू वन, ठीक है सर, वन इंटू वन, ठीक है सर, वन इंटू टू, ठीक है सर, बीच में प्लस लगा दो, one plus one plus two four, कितना आया बेटा फोर, तो ये हटाओ, यहां फोर लिख दो बेटा, फोर आया सर, ठीक है, प्यारा सा फोर लिख दिया, डन है, बिल्कुल सर डन है। तो यहां पर ने प्यारा सा फोर लिख दिया। नेक्स्ट, अब ये रो इस वाले कॉलम से मल्टीप्लाई होगा बेटा, one into one one, one into two two, one into minus one minus one, minus one plus one cut जाएगा, टू बचा, यहां टू लिख दो दोस्त, क्या लिख दो टू, प्यारा सा टू लिख दो, ठीक है सर, इसको हटाओ। अब ये रो इस कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगा, one into one one, one into minus three minus का three, one into three plus का three, plus three minus three cut गया बेटा, बचा वन, तो यहां वन लिख दो। डन है ना, बिल्कुल डन है, आराम से करेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं बेटा। अब इस रो का काम हो गया खत्म।
अब कौन सी, अब ये वाली रो स्टार्ट करेगी तीनों कॉलम के साथ। ये वाली रो बेटा पहले इस कॉलम के साथ शुरू होगा, ठीक है। One into one one, two into one two, three into two minus का सिक्स, ठीक है, ये थ्री हो गया, माइनस का थ्री आएगा बेटा, ऐड कर देना, इन सब में ऐड कर देना, माइनस का थ्री आएगा, माइनस का थ्री लिखा सर हमने, डन है, डन है बिल्कुल, इसको हटाओ, इसको हटाओ, ठीक है। ये रो अब इस कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगी, वन इंटू वन, ठीक है, टू इंटू टू, ठीक है, थ्री इंटू वन तो थ्री हो जाएगा प्लस का थ्री, तो ये एट हो जाएगा बेटा, कितना आया एट, यहां एट लिख दिया, इसको इरेज करो, इसको हटाओ, वन वन जा वन, टू टू जा फोर, थ्री वन जा थ्री, परफेक्ट। ये रो इस कॉलम के साथ होगा बेटा, वन इंटू वन वन, ठीक है, टू इंटू थ्री माइनस का सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, थ्री इंटू थ्री माइनस का नाइन, ठीक है, क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, डन, बिल्कुल डन सर, ठीक है। वन इंटू वन, टू थ्री जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस फोर्टीन, कितना हो जाएगा माइनस का fourteen, minus fourteen, done, yes sir done. <clears throat> Minus fifteen plus one minus fourteen, ठीक है, इसको हटाओ, इसको हटाओ, ये वाली रो का भी काम खत्म, इस रो का काम शुरू हो जाएगा, इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, टू वन जा टू माइनस वन और टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा two minus one into one minus one, three two जा सिक्स, सिक्स और two eight, eight minus one seven, तो बेटा यहाँ सेवन हो गया, ठीक है, डन है, यस सर, इसको हटाओ, इसको हटा दो और इसको हटाओ, ठीक है। ये रो इस कॉलम के साथ हो जाएगा, two into one two, minus one into two minus two और थ्री इंटू वन माइनस का थ्री, बेटा ये कट जाएगा, माइनस का थ्री आया, यहां माइनस का थ्री लिख दो, डन सर। इसको हटाओ, इसको हटाओ, लास्ट वाली कॉलम के साथ इसका स्टार्ट होगा, टू वन जा two minus three into minus one plus का थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, तो बेटा ये आया अपना nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, ये आया प्लस का फोर्टीन, सर ये आ गया अपना ए स्क्वायर, क्या आया दोस्त, ए स्क्वायर। तो सर यहां लिख लेते हैं अपन प्रॉपरली, कायदे से लिख लेते हैं जरा, A square is equal to four, ठीक है, टू वन, ठीक है, माइनस थ्री, ठीक है, एट, ठीक है, माइनस फोर्टीन, ठीक है, नेक्स्ट सेवन माइनस थ्री और फोर्टीन, बेटा गलत ना हो इसीलिए मैंने स्लोली स्लोली किया इसको, ठीक है, ये ए स्क्वायर आ गया। तो अब अपने पास, ध्यान से सुनना बेटा, अब अपने पास यहां पर, इसको पहले मैं बंद कर दूं, अब अपने पास यहां पर ए स्क्वायर की वैल्यू भी आ गई, तो बेटा A square six into A square भी हमारा आ जाएगा। ए क्यूब की वैल्यू और निकालनी है। अब ए क्यूब की वैल्यू कैसे आएगी, ए क्यूब क्या होता है सर, ए क्यूब होता है ए इंटू ए स्क्वायर, है ना, A into A into A. अपन ए क्यूब कैसे निकाल सकते हैं सर? सर इजीली निकाल सकते हैं, A into A into A. बात समझ में आ रही है? यस सर, है ना। तो ए स्क्वायर इंटू ए कर देंगे अपन। अब देखना <clears throat> ध्यान से सुनो बेटा, ए क्यूब की बात हो रही है सर, है ना, ए क्यूब। ए क्यूब को अपन A into A into A यानी ए स्क्वायर इंटू ए लिख सकते हैं। जरूरी नहीं है ए स्क्वायर इंटू ए लिख दो, ए इंटू ए स्क्वायर भी लिख सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है, डन सर। चलो अब ए स्क्वायर के नीचे इसकी वैल्यू लिखते हैं जो आया है बेटा फोर टू वन। नेक्स्ट फिर है माइनस थ्री एट, फिर क्या है भाई माइनस का फोर्टीन, ठीक है। Next seven minus three, seven minus three और फोर्टीन, ये ए स्क्वायर हो गया बेटा। क्या हुआ, ए स्क्वायर। इसको जल्दी से अपन यहां पैक करते हैं मैट्रिक्स में, ठीक है, इंटू ए। अब इसके पास ए लिख दो सर, ए क्या है, ए तो छोटा सा है, वन वन वन, इसको लिख देते हैं one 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 one, ठीक है। Next one two minus three, one two minus three, next है two minus one three, two minus one और थ्री, ठीक है। तो ये अपना क्या हो गया, ये ए हो गया। चलो ए स्क्वायर इंटू ए, बेटा ये भी थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स, ये भी थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स, तो आंसर भी थ्री इंटू थ्री का आएगा। इनका मल्टीप्लाई जो भी आएगा वो क्या होगा बेटा, थ्री इंटू थ्री का होगा। तो यहां पर मैंने थ्री इंटू थ्री के लिए एक बड़ा सा बॉक्स बना दिया और जल्दी से अपन ये बना देते हैं। देखो यहां कुछ आएगा, यहां कुछ आएगा और यहां कुछ आएगा, ठीक है, done sir. Something will come here, something will come here, something will come here, something will come here, something will come here and something will come here, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं, डन। चलो तो सर वही तरीका तो वही है भाई, यहां की पहले वाले की रो उठाओ, दूसरे वाले का कॉलम उठाओ। फोर वन जा फोर, टू वन जा टू, वन टू जा टू, तो एट आया बेटा। क्या आया, एट। क्या आया, एट। तो यहां एट लिख दो, ठीक है। Next sir this row and this column है ना, फोर वन जा फोर, टू टू जा फोर, वन वन जा वन, वो भी माइनस का, तो सेवन आया। क्या आया दोस्त, सेवन आया, तो हमने यहां सेवन लिख दिया। क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। This row and this column, four one जा फोर, थ्री टू जा सिक्स, वो भी माइनस का सिक्स, वन थ्री जा थ्री प्लस का थ्री, बेटा ये वन आ जाएगा। क्या आ जाएगा, वन, तो यहां वन लिख दो सर, दिस इज वन, ठीक है। नेक्स्ट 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 नेक्स्ट, ये गया, ये वाला रो खत्म। अब ये दूसरा रो शुरू होगा बेटा, दूसरा रो शुरू होगा, ये रो और ये कॉलम। तो minus three into one minus three, eight into one eight, minus fourteen two जा माइनस का ट्वेंटी एट, ठीक है। तो माइनस ट्वेंटी थ्री आएगा बेटा, माइनस का ट्वेंटी थ्री यहां लिख लेंगे, माइनस का ट्वेंटी थ्री। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है बेटा। मल्टीप्लाई कर रहा हूं, आराम से कर रहा हूं ताकि गड़बड़ और गलत ना हो, क्योंकि अगर जरा सी भी गलती हुई बेटा अपन अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, जरा सी भी गलती अपन अफोर्ड नहीं कर सकेंगे, ठीक है, डन सर। चलो तो ये वाली चीज भी हो गई भैया।
यहाँ अपना माइनस का 23 आ गया, माइनस का 28 प्लस का 8, तो माइनस ट्वेंटी, माइनस ट्वेंटी और माइनस थ्री, माइनस ट्वेंटी थ्री सही है। अब ये बेटा इसके साथ जाएगा, minus three into one minus three, eight two ज़ा प्लस का सिक्सटीन, फोर्टीन इंटू वन प्लस का फोर्टीन, तो बेटा ये हो गया थर्टी माइनस टू, ये ट्वेंटी सेवन आया, ये ट्वेंटी सेवन आया बेटा, ठीक है। Minus three plus sixteen plus fourteen, sixteen और fourteen thirty, thirty minus three twenty seven, perfect है, बिल्कुल सही है। इसको इरेज करो, ये हटाओ। अब ये रो इस कॉलम के साथ चलेगा, minus three into one minus three, eight three जा माइनस का ट्वेंटी फोर और minus fourteen into minus, minus fourteen into three, fourteen three जा फोर्टी टू, माइनस का फोर्टी टू। अरे भाई साहब ये तो सभी नेगेटिव आ रहे हैं, तो 42 और बेटा 3 माइनस का 45, माइनस का 55, माइनस का 65, माइनस का 69, माइनस 69 आया, तो यहां अपन लिखेंगे माइनस का 69। डन है, बिल्कुल डन है सर। इसको हटाओ, इसको हटाओ, इसको हटाओ। लास्ट वाली रो स्टार्ट करेगी बेटा कैलकुलेशन, इसका इस कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगा। सेवन वन जा seven, minus three into one minus का थ्री, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट और बेटा इसमें प्लस लगा दो, प्लस लगाना बहुत अनिवार्य है। सेवन में से थ्री क्या बचा, फोर, फोर प्लस ट्वेंटी एट यानी थर्टी टू, तो बेटा यहां हम लिख देंगे थर्टी टू। डन है क्या? हाँ सर बिल्कुल डन है। इसको इरेज करेंगे, इसको हटाएंगे, ये वाली रो बेटा इस कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगी, तो सेवन वन जा seven, minus three into two minus का six, fourteen into minus one minus का फोर्टीन, तो भैया ये आ जाएगा वन माइनस का थर्टीन, माइनस का थर्टीन लिख दो बेटा, यहां माइनस का थर्टीन आया, ठीक है सर। नेक्स्ट प्लीज इसको इरेज करेंगे और लास्ट बेटा ये रो लास्ट कॉलम के साथ और जाएगा, सेवन वन जा सेवन, थ्री थ्री जा नाइन, फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू, ठीक है। सेवन वन जा सेवन, थ्री थ्री जा nine, minus three into minus three nine हो जाएगा, फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू हो जाएगा, forty two plus nine fifty one, fifty one plus seven fifty eight, sir जी ये फिफ्टी एट आ गया, ये ए क्यूब आया। जल्दी से एक बार देख लो सो that मैं भी एक बार कंफर्म कर लूं कि ए क्यूब अपना सही आया कि नहीं, है ना। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो बेटा। तो ए क्यूब अपना आया eight seven one minus twenty three twenty seven minus sixty nine thirty two minus thirteen fifty eight, बेटा अपना करेक्ट आया, A cube is perfectly fine. तो यहां अपन लिखते हैं सर एक ए स्क्वायर अपन लिख चुके हैं, इसको इरेज कर दें तो ये तो ए स्क्वायर आ गया था, ठीक है, ये तो ए स्क्वायर आ गया था, करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है सर। तो ए स्क्वायर को यहां थोड़ा ऊपर लिख देते हैं और ए क्यूब लिखते हैं अब इस बारी, है ना। अब ए क्यूब लिखते हैं तो सर ए क्यूब क्या आया, ए क्यूब यहां लिख लेते हैं बेटा एट सेवन वन, ठीक है एट सेवन वन। नेक्स्ट फिर क्या आया बेटा, minus twenty three, minus twenty three, ठीक है, फिर है माइनस, फिर है ट्वेंटी सेवन, ठीक है, फिर ट्वेंटी सेवन, फिर है अपना माइनस का सिक्सटी नाइन, माइनस का सिक्सटी नाइन, ठीक है, डन।
ठीक है, तो ये अपन इधर लिख देते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या आया, 32 माइनस 13, 32 माइनस 13, बेटा सिंबल भी छूटना नहीं चाहिए, माइनस थर्टीन तो माइनस थर्टीन और 58, तो बेटा ये आया हमारा A cube, this is A cube, perfect. हाँ सर, ये ए स्क्वायर है, ये ए क्यूब है। 871 माइनस 23, 27 माइनस 69, 32 माइनस 13, 58, परफेक्ट। अब इसको अपन ने कर देना है इरेज। अब यहां आएंगे बेटा अपन, now let us come on to this. A cube के नीचे ए क्यूब, ठीक है, ए क्यूब के नीचे ए क्यूब, 8 7 1, ठीक है, फिर आएगा माइनस ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी सेवन, ठीक है, और माइनस का 69, ठीक है, फिर आएगा 32, ठीक है, माइनस थर्टीन, ठीक है, और 58, डन, ठीक है सर। ये आ गया ए क्यूब, है ना, A cube, A cube minus six A square, minus six A square क्या है सर, ए स्क्वायर ये है बेटा 4 2 1, ठीक है, चलो लिखते हैं सर, 4 2 1, 4 2 1, ठीक है सर। फिर है minus three eight, minus three eight और माइनस फोर्टीन, ठीक है, माइनस फोर्टीन। फिर है अपने पास seven minus three, seven minus three और फोर्टीन, ठीक है। तो ये ए स्क्वायर हो गया बेटा, इसको लिख दिया सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है, प्लस फाइव इंटू ए, मेरे प्यारे बच्चे फाइव इंटू ए लिखना है, बड़ा क्वेश्चन है बेटा, टाइम लगेगा इसमें। फाइव इंटू ए, तो फाइव और ए क्या है, ए तो छोटा सा है, ए तो यही है अपना 1 1 1 1 2 3, ठीक है, 1 1 1 1 2 3, ठीक है, माइनस थ्री है, ठीक है, फिर है 2 माइनस वन थ्री, टू माइनस वन और थ्री, तो ये हो गया five into A, five into A plus eleven I. अब सुनो बेटा, इलेवन आई के लिए स्पेस नहीं है तो मैं नीचे लिख देता हूं, ठीक है, प्लस इलेवन आई। अब देखना आई क्या होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। आइडेंटिटी मैट्रिक्स में डायगोनल में 1 1 1 होता और नॉन डायगोनल एलिमेंट्स में 0 0 0। अब थ्री बाई थ्री का लेंगे अपन आइडेंटिटी मैट्रिक्स, क्योंकि ये भी थ्री बाई थ्री है, ये भी थ्री बाई थ्री है, ये भी थ्री बाई थ्री, तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स जो अपन अब लेंगे वो भी थ्री बाई थ्री का होना चाहिए। तो प्लस का ये इलेवन इंटू आई, आई का मतलब है आइडेंटिटी मैट्रिक्स, तो 1 0 0 0 1 0 0 0 1, तो ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो गया, ठीक है। ये एलएचएस हो गया सर, ये एलएचएस हो गया। हमें इक्वल टू जीरो शो करना है तो जीरो आना चाहिए, एलएचएस हो गया। यहां पर हेडिंग डाल लेते हैं, दिस इज एलएचएस, यानी कि ए क्यूब, ठीक है सर, माइनस सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है सर, प्लस फाइव ए, ठीक है सर, प्लस इलेवन आई।
eleven I. चलो डन, स्टार्ट करते हैं। Let us get started now, solve करते हैं। देखो यहाँ पे कुछ नहीं है, माइनस सिक्स का अंदर मल्टीप्लाई कर दो, माइनस सिक्स का अंदर मल्टीप्लाई करो, फाइव का अंदर मल्टीप्लाई करो, इलेवन का अंदर मल्टीप्लाई करो। ये मल्टीप्लाई करना जरूरी है, तभी आगे कहानी बढ़ पाएगी। तो एट सेवन वन, ये पूरा बेटा बार बार लिखना पड़ेगा, मजबूरी है, क्या करें। एट सेवन वन, ठीक है सर, माइनस ट्वेंटी थ्री, फिर अपना ट्वेंटी सेवन, ठीक है। हर स्टेप पे मार्किंग है बेटा, आपको बार बार स्टेप्स लिखने पड़ेंगे। माइनस का सिक्सटी नाइन, फिर थर्टी टू, ठीक है सर, फिर है माइनस का थर्टीन, ठीक है, फिर है सिक्स, फिर है fifty eight, fifty eight, done, yes sir, इसको अपन ने लिख लिया ए क्यूब है, डन। माइनस, माइनस नहीं प्लस लिखेंगे, बताओ मैं प्लस क्यों लिखेंगे, सुनो, माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई करा रहा हूं अंदर, सिक्स का नहीं माइनस सिक्स का, तो अपन माइनस सिक्स कराएंगे तो प्लस बचेगा बीच में, ठीक है, प्लस ही लिखा करो बेटा, ठीक है सर। तो minus six into four twenty four, वो भी माइनस का, ठीक है sir. Minus six into two minus का ट्वेल्व, ठीक है sir. Minus six into one minus का सिक्स, ठीक है sir. Minus six into minus three plus का एटीन, ठीक है। Minus six into eight, six eight forty eight, minus का फोर्टी एट, ठीक है, माइनस का फोर्टी एट, ठीक है। Minus six into minus fourteen, fourteen six eighty four, तो प्लस का एट्टी फोर आएगा, ठीक है सर, प्लस का eighty four. Minus six into seven, six six thirty six, six seven forty two, minus का फोर्टी टू, ठीक है। माइनस का सिक्स इंटू माइनस का थ्री, प्लस का एटीन, ठीक है। माइनस का सिक्स इंटू फोर, फोर्टीन, तो ये हो जाएगा माइनस का एट्टी फोर और ब्रैकेट क्लोज। बहुत संभल के करना पड़ेगा, बड़ा क्वेश्चन है और हो सकता है आपसे गलतियां करा दे ये, ठीक है। अब फाइव का अंदर मल्टीप्लाई करेंगे बेटा प्लस, ठीक है सर, तो फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, ठीक है, डन। फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, वो भी माइनस का फिफ्टीन, ठीक है सर, डन। फिर फाइव टू जा टेन, ठीक है, फाइव माइनस वन तो माइनस का फाइव आ जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन प्लस का फिफ्टीन, पैक करो इसको, ठीक है, पैक, ठीक है। प्लस इलेवन, देखो इलेवन का अंदर मल्टीप्लाई होगा तो यहां इलेवन, यहां इलेवन, यहां इलेवन और बाकी जीरो ही रहेगा। तो यहां अपन लिखते हैं प्लस और बेटा यहां जल्दी से मल्टीप्लाई कर देते हैं इलेवन, इलेवन जीरो जा जीरो, इलेवन जीरो जा जीरो, इलेवन जीरो जा जीरो, इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन जीरो जा जीरो, इलेवन जीरो जा जीरो, इलेवन जीरो जा जीरो, इलेवन वन जा इलेवन। तो बेटा ये आया हमारा एल एच एस, ये एल एच एस है। अब सब प्लस में देखो, ये भी थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स है प्लस, ये भी थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स है प्लस, ये भी थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स है प्लस, ये भी थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स है। अब सारे मैट्रिसेस अगर हमारे थ्री इंटू थ्री के हैं और एडिशन में है तो हम आराम से ऐड कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स ऐड हो जाएंगे। मतलब सर यहां पहली रो का फर्स्ट, ये फर्स्ट, ये फर्स्ट और ये फर्स्ट सब ऐड हो जाएंगे, ये चारों ऐड हो जाएंगे, है ना। तो इन सबको ऐड करके लिखते हैं, थोड़ा सा बड़ा मैट्रिक्स बनेगा पर आसान है। Eight minus twenty four plus five plus eleven, eight plus minus twenty four Plus five plus five plus eleven, ये आ गया पहला, ठीक है, डन है सर, यस सर डन है। आगे चलते हैं, अब ये सेकंड, सेकंड, सेकंड और सेकंड, है ना, ये चारों ऐड हो जाएंगे। सेवन माइनस ट्वेल्व, ठीक है, लिखते हैं sir seven plus minus twelve plus five plus zero. Third add हो जाएंगे, third one minus six five zero, one minus six five zero, ठीक है, तो यहां लिखेंगे sir one plus minus six plus five plus zero. तो बेटा पहली रो हमने ऐड कर दी, ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये, तीनों ऐसे ऐड कर दिए, ठीक है। नेक्स्ट दूसरी रो माइनस ट्वेंटी थ्री, एटीन, फाइव और जीरो, ये ऐड होंगे, ठीक है, कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स ऐड हो जाएंगे। तो माइनस ट्वेंटी थ्री, ठीक है सर, प्लस एटीन, फाइव और zero, plus eighteen plus five plus zero, ठीक है सर। अब ये वाला होगा देखो बीच का twenty seven minus forty eight plus ten और इलेवन, है ना, ये होंगे सर, ठीक है। चलो लिखते हैं, ट्वेंटी सेवन यहां आ जाएगा बेटा, twenty seven plus minus forty eight plus ten plus eleven plus ten plus eleven, done. Next minus sixty nine plus eighty four, minus sixty nine plus eighty four plus minus fifteen और zero, minus fifteen plus zero. Slow लिख रहा हूं ताकि तुम्हें स्टेप समझ में आते जाएं, ठीक है। Thirty two minus forty two ten और zero, thirty two plus minus forty two plus ten plus zero, ठीक है, done sir. Next third row में सेकंड वाला ये minus thirteen, eighteen, minus five और जीरो, ठीक है, तो माइनस थर्टीन, ठीक है, plus eighteen plus minus five plus ये जीरो, ठीक है, डन। नेक्स्ट फिफ्टी एट माइनस eighty four, ठीक है, fifty eight plus minus eighty four plus fifteen plus eleven plus fifteen plus eleven, और बेटा इन सबको सॉल्व करेंगे, सब जीरो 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 आ जाएंगे, सब जीरो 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 आ जाएंगे। इसको मैट्रिक्स में पैक कर दो। अब देखो एट और प्लस का फाइव हो गया बेटा थर्टीन, थर्टीन और इलेवन हो गया ट्वेंटी फोर, प्लस का ट्वेंटी फोर और माइनस का ट्वेंटी फोर जीरो, तो सर क्या आया, जीरो आया, है ना। अब इधर देखो सेवन और फाइव ट्वेल्व, प्लस का ट्वेल्व और माइनस का ट्वेल्व जीरो, ये पूरा जीरो आ गया सर, ठीक है, यहां जीरो लिख दो, ठीक है सर, है ना।
वन और फाइव सिक्स और माइनस का सिक्स जीरो, सर ये भी जीरो आ गया। बेटा आप नोटिस करोगे सब जीरो आ रहे हैं, नीचे भी जीरो आएगा, ये भी जीरो आएगा, ये भी जीरो, ये भी जीरो आएगा, ये भी जीरो आएगा, ये भी जीरो। इसको बंद कर देंगे, पैक कर देंगे और बेटा हमें ये मिल गया आर एच एस यानी जीरो, है ना। यहां से लेकर यहां आए अपन और ये अपन को जीरो मिल गया, और जो आर एच एस अपन को जीरो चाहिए था वही अपन को मिल गया। समझ में आ गई बात? So we got zero. Clear है? हाँ सर, जल्दी से देख लो, बड़ा क्वेश्चन है बेटा, 20-22 मिनट अपन को लग गए इसमें। क्लियर है ना? हाँ सर बिल्कुल डन है। चलो आगे चलते हैं, मूविंग ऑन सो that अपन आगे स्टार्ट कर पाए, ठीक है? बिल्कुल सर। चलो मूविंग ऑन। अच्छा इसका भी खत्म नहीं हुआ, अभी अपन को ए इनवर्स भी निकालना है, ठीक है। चलो ए इनवर्स निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। ए इनवर्स इजीली कैलकुलेट हो जाएगा, है ना। क्यों हो जाएगा सर इजीली कैलकुलेट? अरे हो जाएगा यार बस। चलो तो भैया जल्दी से देखते हैं नेक्स्ट ए इनवर्स हम कैसे निकालेंगे। इसका इरेज कर रहा हूं मैं पूरा, ठीक है सर, ये गया, ठीक है, ये गया, मतलब पूरा नहीं, अपन को ए क्यूब और ए स्क्वायर की जरूरत पड़ सकती है, तो इसको पूरा नहीं हटाएंगे, इसको यहां इतना हटा देते हैं अपन। बार बार क्यों फालतू में कैलकुलेट करें अपन, है ना। डन सर। तो ए स्क्वायर और ए क्यूब अपन ने लिखा रहने दिया और इसको हटा दो, ठीक है। तो अब हमें ए इनवर्स चाहिए। देखो सॉरी, ए इनवर्स इससे भी आ सकता है डायरेक्टली बिना इसको टच करे, लेकिन फिलहाल हमें इस इक्वेशन की मदद से निकालना है। तो हमने इक्वेशन लिखी सर ए क्यूब, ठीक है सर, है ना, माइनस सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है सर, ठीक है। फिर हमारे पास आया प्लस का फाइव ए, ठीक है सर। फिर है बेटा प्लस का इलेवन आई, ठीक है, plus eleven into I is equal to zero. इतनी बात क्लियर है? इतनी बात क्लियर है? यस सर बिल्कुल क्लियर है। अब क्या करेंगे बेटा, अपन को ए इनवर्स निकालना है। ए इनवर्स निकालने के लिए हमें ए इनवर्स चाहिए इसमें, और इसमें ए इनवर्स है ही नहीं है कहीं, अच्छे से देखो यहां ए इनवर्स है ही नहीं कहीं। अब सर कैसे करेंगे इसको? सिंपली देखो, सिंपल अपन क्या करेंगे इसमें, ध्यान से सुनना। अब जब इसमें ए इनवर्स कहीं है ही नहीं है जो हमें निकालना है, तो अपन इसका मल्टीप्लाई कर देंगे ए इनवर्स से, ठीक है। अपन क्या करेंगे sir, multiplying, multiplying by A inverse, multiplying both sides by A inverse. तो भैया दोनों तरफ ए इनवर्स का मल्टीप्लाई। अब देखना मल्टीप्लाई करने का भी एक तरीका होता है। देखो अपन ने लिखा ए क्यूब, ठीक है सर, ए क्यूब के आगे हमने मल्टीप्लाई करके लिख दिया ए इनवर्स, ठीक है, माइनस सिक्स ए स्क्वायर लिखा सर हमने, ठीक है, उसके आगे मल्टीप्लाई करके लिख दिया ए इनवर्स, क्योंकि भैया ए इनवर्स इसमें भी मल्टीप्लाई होगा, इसमें भी होगा, इसमें भी होगा और इसमें भी होगा और इसमें भी होगा, सब में होगा ए इनवर्स मल्टीप्लाई, ठीक है, डन सर। तो अब अपन आगे लिखते हैं प्लस का फाइव ए, ठीक है, फाइव ए और इसी के आगे A inverse multiply plus eleven I plus eleven I प्लस इलेवन आई और इलेवन आई में बेटा A inverse multiply, A inverse is equal to zero zero into A inverse, है ना। जीरो क्या होता है? जीरो होता है जीरो मैट्रिक्स। जीरो मैट्रिक्स का किसी भी मैट्रिक्स में ए इनवर्स भी एक मैट्रिक्स है, कंफ्यूज मत होना। एक जीरो मैट्रिक्स का एक किसी और मैट्रिक्स में मल्टीप्लाई करोगे ये पूरा जीरो हो जाएगा, ये पूरा जीरो आ जाएगा, जीरो मैट्रिक्स आएगा, ठीक है, डन सर। अब देखो यहां पर मेन प्रॉब्लम क्या है, हम ए क्यूब को लिख सकते हैं बेटा ए स्क्वायर इंटू ए, लिख सकते हैं क्या? हाँ सर बिल्कुल लिख सकते हैं। ए क्यूब को ए स्क्वायर इंटू ए लिख दिया सर हमने, ठीक है, क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। और इसको लिखने के बाद हमने ए की पावर जो माइनस वन है या ए इनवर्स है उसको लिखकर इसको ब्रैकेट में लिख दिया। इससे होगा ये कि ए इंटू ए इनवर्स हमें वन वो आई मिल जाएगा, आई। याद करो बेटा, आपको पता होना चाहिए ए का मल्टीप्लाई एक मैट्रिक्स ए है और वो मैट्रिक्स अपने ही इनवर्स से अगर मल्टीप्लाई हो जाए तो अपन को आइडेंटिटी मैट्रिक्स मिलता है, ये याद रखना है तुमको, ठीक है सर। माइनस सिक्स, ठीक है, ए स्क्वायर, अब ए स्क्वायर को हम लिख सकते हैं ए इंटू ए, लिख सकते हैं क्या? हाँ सर, ए स्क्वायर को ए इंटू ए, और आगे लिखा है ए इनवर्स। बेटा इन दोनों को ब्रैकेट में कर दो तो ये भी अपन को क्या मिल जाएगा? आई। क्लियर है? हाँ सर, ये भी अपन को क्या मिल जाएगा? ये पूरा, ये भी आई मिल जाएगा, A into A inverse I होता है, है ना। तो अपन क्या करेंगे, plus five bracket A into A inverse, ठीक है, प्लस इलेवन आई ए इनवर्स। अब यहां मेन चीज है, यहां एक्चुअली, अ, कई बच्चों को यहां कंफ्यूजन होगा कि सर यहां आप वो चीज क्यों नहीं कर रहे हो। देखना बताता हूं अभी, रुक जाओ, किस बात का कंफ्यूजन होगा मैं बताता हूं अभी, सुनो, देखना ध्यान से। देखो अभी मैं इसका डिस्कशन करना चाहता हूं आप सभी से, इसका, ठीक है, ध्यान से सुनना जी सर। देखो इलेवन क्या है? इलेवन एक नंबर है, आई क्या है? आई क्या है? आई एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। ए इनवर्स क्या है? ए इनवर्स एक आइडेंट एक मैट्रिक्स है। देखो ये भी एक मैट्रिक्स है और ये भी एक मैट्रिक्स है। आई खुद एक मैट्रिक्स है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ए इनवर्स भी एक मैट्रिक्स है। जब आई एक मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई होती है तो फिर मैट्रिक्स ही आता है, मतलब इन दोनों की जगह क्या आएगा? इलेवन, इन दोनों की जगह आ जाएगा ए इनवर्स। क्या आ जाएगा? ए इनवर्स। लेकिन अगर इसकी जगह ऐसा होता फाइव इंटू ए इनवर्स, अगर ये फाइव इंटू ए इनवर्स होता, देखो I into A inverse I आया, I into A inverse A inverse आया, है ना, I into A inverse A inverse आया। अगर यहां फाइव इंटू आई होता तो क्या सिर्फ फाइव आता? नहीं, ये गलत हो जाता। A inverse into I A inverse, five into I five होना चाहिए, नहीं, फाइव एक नंबर है, फाइव एक नंबर है बेटा, फाइव यहां मैट्रिक्स नहीं है, फाइव एक नॉर्मल सा नंबर।
और फाइव अगर एक नॉर्मल सा नंबर है तो वो मैट्रिक्स से, ध्यान से सुनना बेटा, वो मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई होगा, जैसे फाइव आई, तो ये आई प्रॉपर हमें फाइव आई ही मिलेगा, ऐसा लिखना पड़ेगा हमें, वन जीरो जीरो वन कुछ ऐसा, है ना। आप फाइव नहीं लिख सकते इसको। एक नंबर और एक मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई प्रॉपर करना पड़ेगा आपको, लेकिन एक मैट्रिक्स और एक मैट्रिक्स में अगर आपको आई मिल जाए तो ये मैट्रिक्स आएगा ए इनवर्स, ठीक है, डन, इतनी बात क्लियर है? यस सर। तो बेटा बबुआ यहां 11 इंटू आई, ध्यान से सुनो, 11 into I into A inverse हमें ए इनवर्स देगा, है ना, 11 ए इनवर्स देगा इज इक्वल टू, और जीरो एक मैट्रिक्स है, ए इनवर्स एक मैट्रिक्स है, ये पूरा मल्टीप्लाई होगा बेटा जीरो दे देगा, ये जीरो मैट्रिक्स दे देगा हमें। क्लियर है? जीरो मैट्रिक्स जीरो की तरह काम करता है, जीरो का किसी भी मल्टीप्लाई होगा तो दिक्कत हो जाएगी। अब बेटा ये क्या बनाएगा, ये ये बनाएगा बेटा आई, हमें पता है A into A inverse I होता, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर इंटू आई, ठीक है sir, minus six A into बेटा ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आई, ध्यान से सुनो, ये वाला पार्ट हो जाएगा बेटा आई, ठीक है, सिक्स ए आई, ठीक है, plus five into I plus five into I, है ना, ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा बेटा, मल्टीप्लाई होके आई हो जाएगा, ठीक है sir, plus eleven plus eleven I into A inverse, मेरी बात सुन लो बेटा, आई इंटू ए इनवर्स बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, मैंने अभी बताया है आपको, plus eleven I into A inverse, I भी एक मैट्रिक्स है, ए इनवर्स भी एक मैट्रिक्स है, अगर एक मैट्रिक्स से आई मल्टीप्लाई हो जाए तो वही मैट्रिक्स आएगा, यानी कि ए इनवर्स आ जाएगा, is equal to zero. Clear है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। आगे चलते हैं। अब सुनो, मैंने अभी क्या बोला, अगर आई एक मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आई गायब, अगर आई एक मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आई गायब, समझ रहे हो ना। अगर आई एक मैट्रिक्स, ए स्क्वायर एक मैट्रिक्स है, मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आई गायब, तो हमें समझ में आ गया यहां ए स्क्वायर मिलेगा माइनस सिक्स ए मिलेगा, है ना। आई एक मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई हो जा रहा है, आई गायब, लेकिन अगर आई एक नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा है तो आई गायब नहीं होता, ध्यान रखना यहां आई गायब नहीं होगा, ठीक है, डन सर। जैसे फाइव आई जो है ना वो फाइव आई ही रहेगा, यहां गायब मत कर देना, नहीं तो यहां सिर्फ फाइव लिख दो, गलत हो जाएगा। Plus A in plus eleven A inverse is equal to zero. Zero का मतलब है जीरो मैट्रिक्स, ठीक है, तो जीरो का मतलब क्या है सर, जीरो मैट्रिक्स। अब मैं चाहता हूं कि इलेवन ए इनवर्स को यहीं रहने दो, इन तीनों को वहां भेज दो, क्योंकि ए, ए इनवर्स निकालना है अपन को, तो इलेवन ए इनवर्स यहीं रहेगा, प्लस का है, is equal to A square वहां जाएगा, माइनस का हो जाएगा, सिक्स ए प्लस का रहेगा बेटा, सिक्स ए प्लस का रह जाएगा, ये वहां जाएगा माइनस का हो जाएगा, फाइव आई वहां जाएगा माइनस का फाइव आई हो जाएगा। इतनी बात क्लियर है? हाँ सर डन है, डन, यस सर। बस अब हमें वैल्यू रख के सॉल्व करना है and we will get our answer, ठीक है। तो पहले ये वाला, ये आर एच एस ये सॉल्व कर लेते हैं। सिक्स इंटू ए, ए क्या है वन वन वन, ठीक है सर, One one one, then we have one two minus three, one two minus three, then we have two minus three one, ठीक है, इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर देते हैं, two minus three one, two minus one और थ्री, ठीक है, इसको बंद कर देते हैं। ये बेटा आ गया अपना six into A minus A square, minus A square क्या है सर, ए स्क्वायर है बेटा अपना ये फोर टू वन, ठीक है, four two one, then we have minus three eight, minus three eight और माइनस फोर्टीन, ठीक है, then we have seven minus three fourteen, ठीक है, seven minus three fourteen, seven minus three और फोर्टीन, बंद करो इसको, क्लोज कर दिया। ये क्या हो गया बेटा, A square minus five into I. अब देखना आई यहां से नहीं हटेगा बेटा, फाइव इंटू आई, आई को लिखना पड़ेगा। आई क्या होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ये भी थ्री बाई थ्री, ये भी थ्री बाई थ्री, तो अब आई भी अपन थ्री बाई थ्री का लिखेंगे बेटा, one zero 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 one zero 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 one, तो ये फाइव इंटू आई हो गया, इज इक्वल टू, अच्छा इज इक्वल टू कहां है, इक्वल टू तो यहीं चल रहा है, इलेवन इंटू ए इनवर्स है बेटा, इलेवन को भगाएंगे अभी अपन वहां, लेकिन वहां बाद में भगाना, पहले अपन ये सॉल्व कर लेते हैं। सिक्स का मल्टीप्लाई अंदर होगा, माइनस वन है बेटा, इसको माइनस का वन मान लो, इसको माइनस का वन मान लो, ताकि माइनस वन अंदर मल्टीप्लाई हो जाए, फाइव माइनस फाइव अंदर मल्टीप्लाई हो जाए, तसल्ली से करेंगे। अब इसको हटा देंगे बेटा, है ना, इसका काम अब खत्म हो गया, अब इसका काम ओवर हो गया, ठीक है सर, ठीक है। नेक्स्ट देखो बेटा, eleven A inverse, eleven A inverse is equal to, we have six का मल्टीप्लाई अंदर करेंगे, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स, ठीक है, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, माइनस का एटीन आएगा, ठीक है, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ठीक है, सिक्स वन जा सिक्स, वो भी माइनस का सिक्स, ठीक है, फिर सिक्स थ्री जा एटीन, प्लस का एटीन आएगा, ये हो गया बेटा सिक्स का मल्टीप्लाई, ठीक है, six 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 twelve minus eighteen, twelve minus six eighteen, perfect. अब माइनस वन का मल्टीप्लाई करेंगे, यहां बीच में वन आ जाएगा, प्लस प्लस का वन, प्लस आ जाएगा यहां, और माइनस वन, देखो माइनस वन का अंदर मल्टीप्लाई होगा, सबके सिंबल चेंज हो जाएंगे बस। फोर टू वन जो है माइनस के बन जाएंगे, माइनस फोर बन जाएगा, माइनस टू बन जाएगा, माइनस का वन बन जाएगा, ठीक है, माइनस ये प्लस का थ्री बन जाएगा, एट है माइनस का एट बन जाएगा और प्लस का फोर्टीन बन जाएगा। नेक्स्ट फिर सेवन माइनस का बन जाएगा, माइनस का थ्री प्लस बन जाएगा, प्लस का फोर्टीन माइनस का फोर्टीन बन जाएगा, इसको बंद करेंगे सर, ठीक है, डन, यस सर। माइनस का फाइव अंदर मल्टीप्लाई होगा तो बेटा यहां प्लस रहेगा, ठीक है, ये माइनस का फाइव अंदर मल्टीप्लाई हो गया, फाइव जीरो जीरो, ठीक है, जीरो फाइव जीरो, ठीक है, जीरो जीरो फाइव, और ये बंद कर दो सर, ये आ गया। अब इनको ऐड कर दो, आंसर आ जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो sir first element, first element, first element, इनको ऐड करेंगे, ठीक है, six minus four two, टू प्लस फाइव सेवन, कितना आया बेटा? सेवन। डायरेक्ट लिख दे क्या? हाँ सर डायरेक्ट लिख दो, सेवन आ गया, ठीक है। Next second element, second element, second element, बेटा six minus two four, four plus zero four, तो फोर लिख दो सर, यहां यहां फोर आ गया, ठीक है। सिक्स माइनस वन और zero, six minus one five, तो बेटा फाइव लिख दो, यहां फाइव आ गया, डन। सिक्स और थ्री प्लस क्या है बेटा? नाइन, और प्लस का जीरो तो नाइन ही रहेगा सर, तो यहां नाइन लिखते हैं। ट्वेल्व माइनस एट और फाइव, तो ट्वेल्व माइनस एट हो जाएगा बेटा फोर, फोर और फाइव नाइन, तो बेटा ये नाइन हो जाएगा, कितना हो जाएगा? नाइन, तो यहां नाइन लिखते हैं, ठीक है। माइनस एटीन और फोर्टीन, तो माइनस का फोर और जीरो, तो माइनस का फोर आएगा बेटा, यहां माइनस का फोर लिखा, डन। ट्वेल्व और माइनस का सेवन, बेटा ट्वेल्व और माइनस सेवन कितना हुआ? फाइव और जीरो, तो फाइव ही रहेगा, फाइव लिख दो बेटा यहां, ठीक है सर। माइनस सिक्स और थ्री, माइनस का थ्री बचा, माइनस का थ्री और जीरो, माइनस का थ्री रहेगा, तो माइनस का थ्री, ठीक है। एटीन और माइनस का फोर्टीन कितना हुआ? फोर, फोर और फाइव नाइन, तो बेटा यहां नाइन लिख दो, यहां नाइन हो गया, और इसको बंद कर देंगे बेटा जी, और हमारे पास इक्वल में क्या है? इलेवन ए इनवर्स, तो ए इनवर्स यही रहेगा, इलेवन यहां आएगा तो वन अपॉन इलेवन हो जाएगा। ये हमारा आंसर आ चुका है बेटा। मैं जल्दी से एनसीईआरटी से आंसर मैच करता हूं, आप लोग एक बार जल्दी से इस पर नजर मार लो कि हाँ सर हमने समझ में आ गया। एक बार जल्दी से चैट बॉक्स में रिप्लाई जरूर दे देना कि आपको समझ में आया या नहीं। तो वन अपॉन इलेवन, <clears throat> ठीक है, कुछ गड़बड़ हुई है यार। Four nine nine one minus one minus four five minus three minus one, कुछ गड़बड़ हुई है दोस्त, कुछ तो गड़बड़ हुई है, है ना। अब वो गड़बड़ देखनी पड़ेगी अपन को कि गड़बड़ हुई क्या है। फिफ्टीन, फोर पॉइंट फोर का फिफ्टींथ क्वेश्चन, तो ये आया minus three four five nine minus one. अच्छा ये पूरी की पूरी डायगोनल गलत आ रही, minus three minus one minus one, okay चलो minus three minus one minus one, रुकना जरा, minus three minus one minus one ये आ रही है, माइनस थ्री माइनस वन और माइनस वन ये आ रहा है, और ये हमारा कुछ गड़बड़ हुआ है। चलो चेक करते हैं फिर से, ठीक है। सिक्स माइनस फोर टू और वो फाइव, ठीक है। एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, इलेवन ए इनवर्स, ठीक है, बाकी सब सही आ रहा, बाकी सब परफेक्ट है, ठीक है। तो यहां कुछ गड़बड़ हुई है, ये माइनस थ्री आ रहा है ना, हाँ ठीक है। सिक्स माइनस फोर हो गया अपना, अरे यार गड़बड़ ये हुई कि ये माइनस का फाइव इंटू आई है तो अंदर माइनस का फाइव मल्टीप्लाई होगा, और जब माइनस का फाइव मल्टीप्लाई होगा तो ये minus five minus five minus five होगा, ये हम्म, ये माइनस फाइव होगा, ये माइनस फाइव होगा, ये माइनस फाइव होगा, और बेटा अब ये सब सही हो जाएंगे, ठीक है। तो देखा ये भाई साहब देख रहे हो, जब टीचर से मिस्टेक हो रही है तो आपसे भी हो सकती है। तो ये माइनस का थ्री आ जाएगा बेटा, ये माइनस का वन आ जाएगा और ये माइनस का वन आ जाएगा।
इसीलिए मैं हमेशा आंसर चेक करता हूं, एक बार क्रॉस चेक करना बहुत जरूरी है, आदत डाल लो बेटा। देखो अब ये थ्री कैसे आएगा, सिक्स और माइनस फोर कितना हुआ बेटा, माइनस का टू, माइनस टू और माइनस फाइव माइनस का, सॉरी सिक्स और माइनस फोर टू, प्लस का टू और माइनस का फाइव माइनस थ्री हो जाएगा। Twelve minus eight four, four और माइनस फाइव माइनस का वन हो जाएगा। एटीन और माइनस फोर्टीन यानी फोर, फोर और माइनस फाइव माइनस का वन हो जाएगा। ये परफेक्ट आंसर है। एक छोटी सी घटना दुर्घटना में बदल सकती है। जल्दी से देख लो, दिस इज कंप्लीटेड, ठीक है, डन सर, अभी परफेक्ट है। आगे चलते हैं बेटा, सो that अपन नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अब अपन, अ, उस पे चले सिक्सटीन पे, ठीक है। चलो सिक्सटीन, बस यही दोनों बड़े हैं, सेवनटीन और एटीन तो जल्दी से अपना कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये सिक्सटीन है बेटा। चलो तो ए हमको ये दिया गया, इसमें भी वही काम है यार, ए इनवर्स निकालना है, है ना। यहां पर क्या था, अच्छा यहां ए इनवर्स भी निकालना है, ओ भाई यहां ए इनवर्स भी निकालना है यार। अच्छा ए इनवर्स ही तो निकाला, क्या कर रहे हो यार जीशान तुम, ठीक है ए इनवर्स ही तो निकाला है, ठीक है डन। तो सिक्सटीन में करते हैं भैया, शुरू करते हैं सिक्सटीन में। बिल्कुल वही चीज है, मतलब यहां पर भी बेटा आधा घंटा लगने वाला है अपन को। पहले ये वेरीफाई करो फिर ए इनवर्स निकालो। क्या यार, चलो निकालते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ए पहले तो ए स्क्वायर निकालना पड़ेगा, फिर ए क्यूब निकालना पड़ेगा, फिर बात की बात करेंगे, ठीक है डन सर। तो ए स्क्वायर निकालते हैं बेटा, पहले ए स्क्वायर कैसे निकलेगा sir, this into this, A into A, हाँ सर टू माइनस वन और वन, ठीक है। Then we have minus one two और माइनस वन, ठीक है, one minus one, one minus one और टू। तो ये हो गया हमारा ए, है ना, A into A, A square निकालना है ना, तो एक बार एक बार और ए लिखो, टू माइनस वन और वन, ठीक है, माइनस वन टू और minus one, next one minus one और टू। तो ये ए इंटू ए हो गया। और बेटा A into A three by three, three by three, तो आंसर भी थ्री बाई थ्री आएगा, ठीक है। तो इसका बेटा इस रो का इस कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू जा फोर, वन वन जा one, minus one into one, one into one one, ठीक है। तो ये टू टू जा one minus one into one, one into one, ठीक है, परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। तो four plus one plus one six हो जाएगा सर, कितना हो जाएगा सिक्स, ठीक है। तो यहां पहला आया सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट यही वाली रो बेटा आप अपन को इस कॉलम से करानी पड़ेगी, तो two into minus one minus का two, minus one into two minus का two, one into minus one minus का वन, तो माइनस का फाइव आ जाएगा। यहां बेटा जी माइनस का फाइव लिखो, डन है बिल्कुल सर। इसको हटाओ, इस रो का इस कॉलम के साथ और होगा, तो two into one two, minus one into minus one बेटा प्लस का one, one into two two, तो ये फाइव आ जाएगा, कितना आ जाएगा फाइव, तो यहां सर हमने फाइव लिख लिया, डन।
ठीक है, तो इस वाले रो का काम खत्म बेटा। अब इस रो का काम शुरू, इस रो का इस कॉलम के साथ multiply, minus one into two minus two, two into minus one minus two, minus one into one minus one, तो माइनस का फाइव आएगा बेटा, यहां माइनस का फाइव लिख दो। ये ए स्क्वायर निकाला जा रहा है, इसको हटाओ, इसको हटाओ, ठीक है सर। अब इस वाले कॉलम के साथ होगा तो minus one into minus one one, two into two four, minus one into minus one one, four और वन फाइव और वन सिक्स, तो यहां सिक्स आ जाएगा। इसको इरेज करो, इसको इरेज करो, ये वाले कॉलम के साथ कैलकुलेशन करो, one into one minus one, two into minus one minus two, minus one into two minus two, ठीक है, one into this, two into this, this into this, ठीक है, माइनस का फाइव आएगा, माइनस का फाइव लिखो, ठीक है, डन। इसको अलग हटाओ, इसको अलग हटाओ, इसको अलग हटाओ। अब ये लास्ट रो कॉलम्स के साथ है ना, तो one into two two, minus one into one one, two into two, two into one one, तो ये हो जाएगा फाइव, तो यहां सर फाइव लिख दो, ठीक है, डन। स्पेशल मैट्रिक्स सही है, ठीक है। अब इसके साथ करते हैं सर, <clears throat> वन इंटू वन माइनस का वन, माइनस का टू और माइनस का टू, तो ये हो जाएगा माइनस का फाइव, यहां माइनस का फाइव लिख देंगे, डन सर, क्लियर है, बिल्कुल क्लियर। अब सिक्स आएगा है ना, इसके साथ करेंगे तो सिक्स आना चाहिए, one into one, one into one, two into two, ठीक है, सिक्स आएगा बेटा, ये सिक्स आ गया, तो ये आ गया बेटा ए स्क्वायर। क्या आ गया दोस्त? A square. So this is it, ये अपना ए स्क्वायर आ गया। अब अपन को ए क्यूब निकालना है, तो ए क्यूब कैसे निकलेगा? सिंपल है सर, ए क्यूब निकलेगा बेटा A square into A, A square और ए का मल्टीप्लाई कर दो, है ना। तो सर चलो सर करते हैं ए स्क्वायर का मल्टीप्लाई ए से, ए स्क्वायर लिखते हैं, ये जो आया अपना सिक्स माइनस फाइव फाइव, ठीक है, then we have minus five six minus five, then we have five minus five और सिक्स, ये हो गया बेटा A square. A square into A, अब इसका मल्टीप्लाई ए से कर दो, ठीक है, ए अपना यही है two minus one one, two minus one one, फिर है minus one two, minus one two minus one, ठीक है। नेक्स्ट है बेटा वन माइनस वन और टू, इसको बंद कर दो, ठीक है, डन सर। तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करने का वक्त आ गया है और देखते हैं ए क्यूब कितना आएगा, क्योंकि ए क्यूब निकालना जरूरी है बेटा, ए क्यूब के बिना कैलकुलेशन थोड़ी ना हो पाएगा, है ना। अब ए क्यूब कैसे निकलेगा, देखो पहले मैं कंफर्म कर लूं, ठीक है, कोई सिंबल विम्बल तो नहीं छूटा, ठीक है, फाइव माइनस फाइव सिक्स, ठीक है, two minus one one, minus one two minus one, one minus one two, ठीक है। तो बेटा शुरू करते हैं इससे, इससे शुरू करते हैं, ये इनटू दिस, ठीक है, डन सर। सिक्स टू जा ट्वेल्व, है ना, minus five into minus one plus का फाइव और फाइव इंटू वन प्लस का फाइव, तो बेटा ट्वेंटी टू आ गया। कितना आया अब दोस्त? ट्वेंटी टू, ये ट्वेंटी टू आया सर। इसको अलग हटाओ, इसको हटाओ। अब ये रो इस कॉलम के साथ चलेगा, सिक्स इंटू वन माइनस का सिक्स, फाइव इंटू टू माइनस का टेन, Five into minus one minus का फाइव, तो बेटा ये माइनस का ट्वेंटी वन हो जाएगा। कितना होगा माइनस का? Twenty one, minus twenty one, ठीक है। नेक्स्ट इसको इरेज करो, इसको हटाओ। अब बेटा ये वाली रो इस कॉलम के साथ हो जाएगा, ठीक है। Six into one six minus five into minus one plus five, five into two ten, तो बेटा प्लस का ट्वेंटी वन आ जाएगा, ऐड करेंगे प्लस का ट्वेंटी वन आ जाएगा, ठीक है सर, डन। नेक्स्ट अब बेटा इस वाली, इस वाली रो का काम खत्म, इस वाली को हटाओ, अब ये वाली रो का काम शुरू हो जाएगा ये, ठीक है। इस रो को इस कॉलम के साथ कराते हैं। Minus five into two minus का टेन बेटा, सिक्स इंटू वन माइनस का सिक्स बेटा, फाइव इंटू वन माइनस का फाइव, तो ये माइनस का ट्वेंटी वन आ जाएगा, यहां माइनस का ट्वेंटी वन लिखा अपन ने। इसको अलग हटाओ, इसको हटाओ, ठीक है। इसका इस कॉलम के साथ करते हैं, minus five into minus one five, six into two twelve, minus five into minus one five, बेटा इनको ऐड करेंगे ट्वेंटी टू आएगा, प्लस का ट्वेंटी टू लिख देते हैं, डन सर, बिल्कुल दिक्कत नहीं है। इसको हटाओ, इसको हटाओ और इस कॉलम के साथ करते हैं। Minus five into one minus five बेटा, सिक्स इंटू वन माइनस का सिक्स बेटा, minus five into two minus का टेन बेटा, तो ये हो जाएगा माइनस का आई गेस ट्वेंटी वन, हाँ माइनस का ट्वेंटी वन होगा, तो यहां माइनस का ट्वेंटी वन लिखा। कोई दिक्कत कोई समस्या? नो दिक्कत नो समस्या सर, ठीक है। नेक्स्ट इसको हटाओ, इसको हटाओ और बेटा अब लास्ट वाली रो, ये वाली रो स्टार्ट करेगी कैलकुलेशन, ये इसके कॉलम के साथ। फाइव टू जा टेन बेटा, minus five into minus one plus का फाइव बेटा जी, सिक्स इंटू वन प्लस का सिक्स, ऐड करेंगे ट्वेंटी वन आ जाएगा, तो प्लस का ट्वेंटी वन, डन। इसको अलग हटाओ, इसको अलग हटाओ और बेटा अब इसकी बारी, five into minus one minus का फाइव, फाइव इंटू टू माइनस का टेन, सिक्स इंटू वन माइनस का सिक्स, माइनस का ट्वेंटी वन आएगा, माइनस का ट्वेंटी वन लिखा, इसको अलग हटाओ, इसको अलग हटाओ बेटा, ये रहा five into one five minus five into minus one plus का फाइव, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ठीक है, तो ये ट्वेंटी टू आएगा बेटा, यहां इसको ट्वेंटी टू लिख देंगे ऐड करके, ये आ गया हमारा ए क्यूब। तो ये ए स्क्वायर और ए क्यूब हमने निकाल लिया है फाइनली, ठीक है, ए स्क्वायर और ए क्यूब हमने निकाल लिया, ठीक है। जल्दी से एक बार इसको देख लो, मैं भी एक बार कंफर्म कर लूं कि ए स्क्वायर और ए क्यूब अपना परफेक्टली सही निकला या नहीं, ठीक है। चलो सर आगे देखते हैं, इसको जल्दी से कॉपी कर लो। तो अपना जो ए स्क्वायर आया वो है six minus five five minus five six minus five five minus five six, perfect है। जो ए क्यूब आया वो है twenty two minus twenty one twenty one minus twenty one twenty two minus twenty one twenty one minus twenty one twenty two, perfect है, बिल्कुल सही है, ठीक है। चलो सर आगे चलते हैं, <clears throat> बहुत बड़े बड़े क्वेश्चंस हैं यार ये, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। आगे अपन को क्या करना है सर, आगे अपन को ये ये सॉल्व, ये ये प्रूव कराना है, ठीक है। मैं चाहता हूं बेटा मैं बीच का ये पार्ट इरेज कर दूं ताकि मुझे स्पेस मिल जाए। इसको हटा देता हूं, ठीक है, इसको हटाया, इसको हटा देता हूं, इसको हटा देता हूं, ठीक है। अब जो अपने पास ये चीज बची है इसको अपन शिफ्ट कर लेते कि भैया ये ए स्क्वायर है, this is a square with us, ठीक है, और ये जो है दिस इज ए क्यूब, ये हमारे पास ए क्यूब है, डन, यस सर। चलो आगे चलते हैं। एलएचएस देखो वेरीफाई, पहले अपन को ये वेरीफाई करना है तो एलएचएस सॉल्व करेंगे, ठीक है। ए क्यूब बेटा एलएचएस क्या है अपना, एलएचएस है सर ए क्यूब, ठीक है, माइनस सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है, प्लस नाइन ए, ठीक है, माइनस फोर इंटू आई। ये एलएचएस है, जीरो आना चाहिए, जीरो जीरो मतलब जीरो मैट्रिक्स, जीरो जीरो से भरे हुए मैट्रिक्स, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो बेटा पहले ए क्यूब लिखेंगे, ये ये जो है ना पहले इसके नीचे लिखेंगे 22, ठीक है sir, then we have minus twenty one, ठीक है sir, then we have plus का 21, डन, यस सर। फिर minus twenty one, twenty two, minus twenty one, minus twenty one, twenty two, minus twenty one, ठीक है। Next we have twenty one minus twenty one, ठीक है, और फिर 22। तो ये अपने पास है सर, इसको जल्दी से पैक करो, ठीक है सर, ये पैक कर दिया, ये ए क्यूब हो गया। Minus six into A square, minus six का मल्टीप्लाई करेंगे अभी अपन ए स्क्वायर के सारे एलिमेंट्स में। पहले तो ए स्क्वायर लिख लेते हैं, ये ए स्क्वायर है, six minus five five, six minus five five, फिर है बेटा minus five six, minus five six, minus five, five minus five, ठीक है, फाइव माइनस फाइव सिक्स, ये हो गया माइनस सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है, six minus five five minus minus, ठीक है, और ये माइनस का फाइव परफेक्ट है, plus nine A, plus nine A, A क्या है, ए तो अपने पास यही है सर, है ना, टू माइनस वन, ठीक है, टू माइनस वन वन, ठीक है सर। नेक्स्ट माइनस वन, ठीक है, टू और माइनस वन, ठीक है, फिर हमारे पास है one minus one two, one minus one two, ठीक है, इसको बंद करो, ठीक है, ये हो गया nine A minus four I, ध्यान से सुनना, माइनस फोर आई। अब आई क्या लेंगे, ऑब्वियस सी बात है आई आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, और आई बेटा थ्री बाय थ्री का लिया जाएगा। देखो ये भी one two three, three rows three columns, three rows three columns, three rows three columns, तो यहां भी थ्री रोज थ्री कॉलम्स वाला आइडेंटिटी मैट्रिक्स लिया जाएगा। One zero zero, zero one zero और zero zero one, correct, yes sir, है ना, इक्वल टू जीरो मैट्रिक्स आना चाहिए और आएगा। तो सबसे पहला काम जो हमें समझ में आ रहा है, जो हमें करना चाहिए, वो क्या है सर, मैं बता देता हूं आपको। देखो इसको पहले अलग हटा देते हैं, ठीक है। सबसे पहला काम है बेटा माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई अंदर कराना, सबसे पहला काम है नाइन का मल्टीप्लाई अंदर कराना, माइनस फोर का मल्टीप्लाई अंदर कराना। देखो जहां माइनस लगा ना वहां माइनस के साथ मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, समझे? यस सर, समझ गए। चलो आगे चलते हैं। तो सर यहां वैसे ही कॉपी कर देते हैं, कॉपी करना पड़ेगा बेटा, मजबूरी है, वरना मार्क्स कट जाएंगे। ये मत सोचना कि सर हम कॉपी नहीं करें क्या, कॉमा कॉमा लिख दें, कॉमा कॉमा मत लिखना, नहीं तो वो भी बेटा मार्क्स मार्क्स काट लेगा, ठीक है। माइनस ट्वेंटी वन, फिर आएगा twenty one minus twenty one. एक एक चीज बेटा बहुत शार्पनेस से, बहुत फोकस के साथ लिखना पड़ती है, नहीं तो ये क्वेश्चन पूरा गलत, पूरा गलत हो जाएगा। एक नजर हटी और दुर्घटना घटी। माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई अंदर होगा तो भैया प्लस आ जाएगा, यहां ध्यान रखना, और यहां मैट्रिक्स आ जाएगा। Minus six into six minus का थर्टी सिक्स, Minus six into minus five plus का thirty, minus six into five minus का थर्टी, ठीक है sir, minus six into minus five plus का थर्टी, ठीक है sir, minus six into six minus का thirty six, minus six into minus five plus का थर्टी, ठीक है सर, डन है, minus six into five minus का थर्टी, ठीक है, minus six into five plus का थर्टी, ठीक है, और यहाँ क्या आएगा माइनस का थर्टी सिक्स। तो सर ये आ गया अपना क्या, six minus six A square, minus six A square, minus six का मल्टीप्लाई अंदर कर दिया, प्लस आ गया, प्लस है तो प्लस ऑलरेडी है। अब नाइन का मल्टीप्लाई अंदर कर दो सर तो क्या आएगा, नाइन टू जा एटीन, ठीक है सर, नाइन वन जा माइनस का नाइन, नाइन वन जा नाइन, ठीक है सर, नाइन वन जा माइनस का नाइन, नाइन टू जा एटीन, नाइन वन जा माइनस का नाइन, ठीक है, नाइन वन जा नाइन, नाइन वन जा माइनस नाइन, नाइन टू जा एटीन, तो ये नाइन से मल्टीप्लाई होकर सारी चीजें आ गई। अब माइनस का फोर मल्टीप्लाई होगा बेटा अंदर, प्लस आ जाएगा, यहाँ प्लस लाना जरूरी है, ध्यान रखना। माइनस का फोर मल्टीप्लाई कर दो अंदर, माइनस का फोर, ये पूरा माइनस का फोर अंदर मल्टीप्लाई होगा, minus four into one minus four, zero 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 minus four zero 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 minus four, और ये ब्रैकेट बंद। डन है? यस सर डन है। चलो अब अब क्या करें, अब सब प्लस, ये भी थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स है, ये भी थ्री इंटू थ्री का, ये भी थ्री इंटू थ्री और ये भी थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स, सब ऐड कर दो क्योंकि सबके बीच में प्लस आ गया बेटा, और सबके बीच में अगर अब प्लस आ गया तो अब ऐड हो जाएगा, this will be added with this, will be added with this, will be added with this, है ना, चारों ऐड हो जाएंगे। तो ध्यान से सुनना मेरी बात, वैसे तो अपन को पूरा लिखना चाहिए लाइन बाय लाइन, पर अपन डायरेक्ट कर, चलो अच्छा रहने दो, डायरेक्ट नहीं करते हैं, अपन पूरा लिखेंगे, ठीक है, लाइन बाय लाइन लिखेंगे, मतलब एलिमेंट्स जो कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स है ना वो अपन लिखते जाएंगे, ठीक है। चलो चलते हैं आगे, चल, आगे करते हैं, ठीक है, डन सर। <clears throat> तो यहां पर अपना क्या है 22 और माइनस थर्टी सिक्स, डायरेक्ट कर दें क्या? चलो सर डायरेक्ट करते हैं, थोड़ा सा डायरेक्ट कर देते हैं यार, है ना। 22 और माइनस थर्टी सिक्स कितना होगा, माइनस का 14, माइनस का 14 और प्लस का 18, माइनस का 4, माइनस का 4 और नहीं नहीं प्लस का 4, प्लस 4 और माइनस 4 0। चलो अच्छा लिख देते हैं 22, ठीक है सर, माइनस थर्टी सिक्स, ठीक है सर, प्लस का 18 माइनस का 4, प्लस का 18 माइनस का 4, ठीक है, डन। सेकंड वाला करेंगे minus twenty one, thirty, minus nine और 0, ठीक है, डन। तो माइनस ट्वेंटी वन प्लस का थर्टी माइनस का नाइन और प्लस का जीरो, ये हो गया, done. Yes sir. Twenty one minus thirty, चलो ट्वेंटी वन माइनस थर्टी, नाइन और जीरो, प्लस का नाइन और प्लस का जीरो, कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स ऐड कर रहे हैं अपन बस, ठीक है। Minus twenty one thirty minus nine zero, minus twenty one प्लस का थर्टी, माइनस का नाइन और प्लस का zero. Twenty two thirty six, twenty two minus thirty six plus eighteen और बेटा प्लस का zero. Now minus twenty one plus thirty, minus twenty one plus thirty minus nine और जीरो, ठीक है। तो ये एटीन के बाद माइनस फोर आना चाहिए ना यार, यहां यहां माइनस फोर आएगा। Twenty two minus thirty six eighteen और माइनस का फोर, ठीक है, डन। बेटा twenty one minus thirty, twenty one minus thirty, ठीक है, फिर प्लस का नाइन, फिर प्लस का जीरो, प्लस का नाइन, प्लस का जीरो, फिर ये आ जाएगा minus twenty one thirty, minus twenty one plus thirty, ठीक है, माइनस नाइन और जीरो, माइनस नाइन और zero. Next twenty two thirty six यानी twenty two plus sorry minus thirty six plus eighteen और माइनस का फोर। बेटा ये बंद करो, सब जीरो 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 आ जाएंगे, सब के सब जीरो आ जाएंगे। ये पूरा कैलकुलेट होके जीरो देगा। देखो कैसे बेटा, 22 और 18 दोनों ऐड होके बेटा बना देंगे 40 प्लस का 40, माइनस थर्टी सिक्स और माइनस फोर, माइनस का 40 प्लस 40 माइनस 40 खत्म, सब जीरो आ जाएंगे बेटा। तो अपन अच्छे से जब नोटिस करेंगे तो यहां zero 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 and zero बंद करेंगे सर। ये क्या कहलाता है, सारे एलिमेंट जीरो हो तो उसको ओ से अपन डिनोट करते हैं। ओ का मतलब है जीरो मैट्रिक्स। लो भैया सॉल्व हो गया। अब हमें निकालना है ए इनवर्स, तो ए इनवर्स का गेम करना पड़ेगा, है ना। जल्दी से इसको कॉपी कर लो सो that अपन ए इनवर्स पे ध्यान दे पाए। चलो भाई ये हो गया। अब अपन की बात आएगी बेटा A inverse, find A inverse. अब अपन को ए इनवर्स निकालना है, ठीक है। मैं इसको इरेज कर रहा हूं। हाँ, ए स्क्वायर और ए क्यूब रखेंगे अपन, क्योंकि ए स्क्वायर की तो जरूरत पड़ेगी, I guess A cube की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब जिसने प्रीवियस वाला, जिसने पिछला क्वेश्चन में ए इनवर्स निकालना नहीं सीख पाया, कोई कंफ्यूजन थी, तो अब यहां क्लियर कर लो, ठीक है मेरे प्यारे। अगर हमें ए इनवर्स निकालना है तो हम इस इक्वेशन की मदद से निकालते हैं। कैसे निकालेंगे सर, देखो सबसे पहले ये इक्वेशन ले लेंगे। अब प्रूफ प्रूफ का नहीं है, ये पूरी इक्वेशन ली जाएगी। Minus six A square plus nine A minus four I is equal to zero. अब इसमें कहीं भी ए इनवर्स नहीं दिख रहा है, अपन ए इनवर्स का सबसे पहले मल्टीप्लाई करेंगे बोथ साइड, ठीक है। तो अपन लिखेंगे बेटा मल्टीप्लाइंग, ठीक है sir, multiplying A inverse both sides, ठीक है, दोनों तरफ, बोथ साइड्स। अब यहां समझना बात को जी सर, जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे तो लिखने का एक अंदाज होता है, लिखने का एक तरीका होता है, ठीक है। तो ए क्यूब को अपन ने ए क्यूब लिखा, फिलहाल ए क्यूब लिखा और इसमें इंटू ए इनवर्स लगा दिया भैया, ए इनवर्स का मल्टीप्लाई। इसमें भी माइनस सिक्स ए स्क्वायर लिखा और इसमें ए इनवर्स लगा दिया आगे, ए इनवर्स, ठीक है, प्लस नाइन ए लिखा, नाइन ए, इसके आगे अपन ने ए इनवर्स लगा दिया, ठीक है।
माइनस फोर आई लिखा, फोर आई, इसके आगे ए इनवर्स लगा दिया, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो लिखा। ये ये पता क्या है, ये अपना थ्री बाय थ्री है ना, हाँ थ्री बाय थ्री का एक क्या है, जीरो मैट्रिक्स है। इधर ऐसे भी लिख सकते हो आप A zero three by three, ऐसे भी लिख सकते हो इफ यू वांट, नहीं तो जीरो लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, और ए इनवर्स का मल्टीप्लाई, ठीक है। मेरी बात सुन लो ध्यान से, जी सर ध्यान से सुनो। जब भी जब भी ए, अच्छा ये छोड़ो, अभी बाद में बात करेंगे इसकी, ठीक है। सुनो, अब इसको तोड़ो, ए क्यूब को ए स्क्वायर इंटू ए लिख दो, ए क्यूब को ए स्क्वायर इंटू ए और ए इनवर्स लिखा उसको ऐसा ही लिख दो, और इनको ब्रैकेट में लिख दो क्योंकि ये अपन को आई देंगे बना के, है ना। माइनस सिक्स ए स्क्वायर को लिखेंगे A into A, A square को लिखा ए इंटू ए और ए इनवर्स लिखा है तो ए इनवर्स को लिखकर इसको पैक कर दो कि सर ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होके आई देंगे, आई, ये चीज आपको याद होनी चाहिए। Plus nine A into A I को ब्रैकेट में लिख दो ए इंटू ए इनवर्स, है ना, ये आई देगा। Minus four I A inverse, है ना, is equal to is equal to zero matrix into A inverse. मेरी बात सुनो अब ध्यान से, मेरी बात सुनना ध्यान से, ये चीज रेड कलर से लिख दे रहा हूं मैं, ए इंटू ए इनवर्स जो होता है ये हमें आई देता है। एक मैट्रिक्स अपने ही इनवर्स से अगर मल्टीप्लाई हो जाए तो वो आई देगा आपको, ये याद रखना, आइडेंटिटी मैट्रिक्स देगा, ठीक है। तो अब ये वाला स्टेप क्या बन जाएगा बेटा, ये चीज हमें इंप्लीमेंट करनी पड़ेगी, यानी A square into I, A square into I, ये पूरा आई, ये हो जाएगा माइनस सिक्स ए और ये पूरा आई इंटू आई, ठीक है, done sir. Plus nine I, nine I, ये पूरा आई हो जाएगा, minus four I A inverse is equal to, बेटा जीरो इंटू जीरो एक जीरो मैट्रिक्स है, ए इनवर्स भी एक मैट्रिक्स है। जब जीरो मैट्रिक्स किसी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई होता है तो ये पूरा जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, पूरा जीरो हो जाएगा। जीरो मैट्रिक्स नहीं होगा, जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा सर, जीरो हो जाएगा। तो यहां जीरो लिख दिया, कोई समस्या? नो समस्या, ठीक है सर, ठीक है, ध्यान रखना, यहां लिख देता हूं मैं zero into A inverse will be zero, है ना, जीरो या जीरो मैट्रिक्स आप कुछ भी कह सकते हो सर, ये जीरो बन जाएगा या जीरो मैट्रिक्स बन जाएगा, ठीक है, डन। आगे चलते हैं सर। अब मेरी बात सुनो, देखो आई आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, ये भी एक मैट्रिक्स है। जब आइडेंटिटी मैट्रिक्स एक मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो गायब हो जाएगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स एक मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो गायब हो जाएगा, तो ए स्क्वायर बचेगा माइनस। जब आइडेंटिटी मैट्रिक्स एक मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो गायब हो जाएगा, तो माइनस का सिक्स ए बचेगा। क्या बचेगा, माइनस का सिक्स ए, ठीक है, माइनस का सिक्स ए। एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स जब एक नंबर से मल्टीप्लाई होगा तो गायब नहीं हो पाएगा, तब गायब नहीं हो पाएगा बेटा, ठीक है, क्लियर है, यस सर।
चलो भाई आगे सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखो आइडेंटिटी मैट्रिक्स, जब आइडेंटिटी मैट्रिक्स एक मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो ये गायब हो जाएगा, आई गायब हो जाता है। लेकिन आइडेंटिटी मैट्रिक्स नाइन एक नंबर है यार ये तो, तब गायब नहीं होगा, अब गायब नहीं होगा, अब गलती मत कर देना, प्लस नाइन आई, ठीक है, डन सर। इस वाले पार्ट को वहां भेज दो, तो सर ये प्लस का बन जाएगा फोर आई ए इनवर्स। अच्छा आई किससे मल्टीप्लाई हो रहा है? ए इनवर्स से, ये भी तो एक मैट्रिक्स है। अब तुम ये मत कहना आई फोर से भी तो मल्टीप्लाई हो रहा, अपन आई को अब ए इनवर्स, देखो आई एक एक मैट्रिक्स है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ए इनवर्स भी एक मैट्रिक्स है, आई ए इनवर्स मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो आई गायब हो जाएगा। तो सर ये क्या बनेगा, A square minus six A plus nine I is equal to four A inverse. क्या बचेगा, फोर ए इनवर्स। अब ये आ गया मेन काम अपना, ठीक है, this is our main line. चलो सर स्टार्ट करते हैं। A inverse, sorry A square, A square ये है बेटा, लिख देते हैं सिक्स माइनस फाइव, ठीक है, फाइव, ठीक है, then we have minus five six, minus five six और माइनस फाइव, ठीक है, done. Five minus five six, five minus five six, तो ये हो गया ए स्क्वायर। क्या हो गया बेटा, A square, done, yes sir. Minus का सिक्स ए, ठीक है, माइनस सिक्स ए क्या है सर, ए क्या है बेटा, ए ये है ना, ये लिखा हुआ है टू माइनस वन, ठीक है, टू माइनस वन वन, ठीक है sir, minus one two minus one two, फिर है माइनस का वन, ठीक है, then we have one minus one two, one minus one और टू, और इसको बंद कर दो, ठीक है सर, इसको बंद कर दिया, ये हो गया अपना दूसरा, ठीक है। आगे क्या लिखना है सर, आगे अपन को लिखना है प्लस का नाइन आई, ठीक है, प्लस नाइन। अब आई पता क्या होगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स होगा, और आइडेंटिटी मैट्रिक्स हमें क्या लिखना होता है, जैसे जिस हिसाब से चल रहा है काम, three by three, three by three, तो नाइन आई, अब जो आइडेंटिटी मैट्रिक्स आई लिखेंगे वो थ्री बाई थ्री का लिखेंगे, काहे का लिखेंगे सर, थ्री बाई थ्री का लिखेंगे, ठीक है। इसको थोड़ा छोटा कर दो क्योंकि स्पेस की आवश्यकता है। तो यहां अब नाइन और आई लिख रहा हूं मैं थ्री बाई थ्री, यानी one zero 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 one zero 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 one, ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स है थ्री बाई थ्री, क्योंकि ये भी थ्री बाई थ्री, ये भी थ्री, तो ये नाइन आई जो आइडेंटिटी मैट्रिक्स हम लिखेंगे वो भी थ्री बाई थ्री का ही लिखना चाहिए, ठीक है सर। अब क्या करें, अब क्या करें सर जी, अब क्या करें, मैं इसको इरेज करना चाहता हूं, is equal to four A inverse चल रहा है, ठीक है। I just want कि मैं इसको इरेज कर दूं, इरेज कर दूं क्या, इरेज कर दूं क्या, इरेज कर दूं यार इसको, है ना, इरेज कर देता हूं। फोर ए इनवर्स चल रहा है बेटा, फोर ए इनवर्स, तो इसको अपन ने इरेज कर दिया और ये चल रहा है four A inverse, four A inverse is equal to, ठीक है, ये पूरा चल रहा है। चलो तो four A inverse is equal to ये लिखते हैं, ठीक है, माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई अंदर करना पड़ेगा, माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई अंदर करना पड़ेगा, तो क्या आएगा दोस्त, जल्दी से देख लेते हैं। Six minus five five minus five six minus five five minus five और मेरे प्यारे सिक्स, ये हो गया अपना क्या, जो भी हो गया ए स्क्वायर जो भी था, ठीक है। अब माइनस सिक्स का अंदर मल्टीप्लाई प्लस आ जाएगा बेटा, ध्यान रखना प्लस आ जाएगा क्योंकि माइनस सिक्स पूरे माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई कर रहे हैं। Minus six into two minus का twelve, minus six into minus one plus का six, minus six into one minus का six, minus six into minus one plus का six, minus six into two minus का twelve, minus six into minus one plus का सिक्स, माइनस का सिक्स प्लस का सिक्स माइनस का ट्वेल्व, ठीक है, डन, ये आ गया। Minus twelve plus six minus six plus six minus twelve plus six minus six plus six minus twelve, perfect. Plus nine का भी मल्टीप्लाई अंदर कर दो बेटा, प्लस का नाइन है, नाइन मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा नाइन जीरो जीरो, ठीक है, zero nine zero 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 nine, ठीक है, नाइन का मल्टीप्लाई हो गया। सॉल्व करते हैं, जीरो आ जाएगा। ये जीरो क्यों आ जाएगा यार, अपन तो ए इनवर्स निकाल रहे हैं। अब फोर ए इनवर्स ऐसे ही लिखो इज इक्वल टू, बेटा अब देखो ये भी थ्री बाय थ्री, ये भी थ्री बाय थ्री, ये भी थ्री बाय थ्री आराम से ऐड हो जाएंगे क्योंकि कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स हमें ऐड करना होते हैं। तो सिक्स माइनस ट्वेल्व और नाइन कितना हुआ बेटा, सिक्स और नाइन फिफ्टीन, फिफ्टीन में से माइनस ट्वेल्व करेंगे थ्री आएगा, कितना आएगा दोस्त थ्री। तो अपन जल्दी से यहां लिख देते हैं थ्री माइनस फाइव सिक्स और जीरो तो वन आ जाएगा, minus five plus six plus zero तो वन आ जाएगा, तो यहां वन लिख दिया, ठीक है सर। फाइव माइनस सिक्स और जीरो तो माइनस का वन आ जाएगा, क्या आ जाएगा माइनस का वन, तो यहां माइनस का वन लिखते हैं, ठीक है। माइनस फाइव सिक्स और जीरो तो बेटा ये वन आ जाएगा, ठीक है, इनको ऐड करेंगे कॉरेस्पॉन्डिंग को तो वन आ जाएगा, ठीक है। सिक्स माइनस ट्वेल्व और नाइन, तो सिक्स और नाइन कितना हुआ दोस्त, सिक्स और नाइन हुआ फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व थ्री आएगा बेटा, थ्री आएगा, ये थ्री आ जाएगा, ठीक है। माइनस फाइव सिक्स और जीरो तो प्लस का वन आ जाएगा, तो यहां प्लस का वन लिखा। फाइव माइनस सिक्स और जीरो माइनस का वन आ जाएगा सर जी, यहां माइनस का वन लिखते हैं, माइनस फाइव और सिक्स बेटा और जीरो ये अपन को वन देगा, क्या देगा वन, ठीक है, और ये अपन को थ्री देगा, सो यस ये अपन को थ्री देगा। इसको जल्दी से अपन बंद कर लेते हैं, डन सर, ठीक है। सिक्स और माइनस ट्वेल्व, ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट है। फोर को वहां भेज दो तो ए इनवर्स आ जाएगा बेटा, ए इनवर्स आ जाएगा वन अपॉन फोर और ये पूरा वैसे का वैसा थ्री वन माइनस वन, ठीक है, वन थ्री वन, ठीक है, माइनस वन वन थ्री, और ये बंद कर दो। ये अपना आंसर हो गया बेटा, ए इनवर्स निकालने में हम कामयाब रहे। ठीक है भाई, सर जी काम हो गया। क्लियर? Yes sir. आगे चलते हैं, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, और भैया पढ़ते हैं कि क्या हिसाब किताब है। ठीक है, लास्ट के दो क्वेश्चंस रहेगा बेटा, ये बड़े बड़े क्वेश्चंस थे, लास्ट के दो क्वेश्चंस और हैं। अरे यार मैं इसका आंसर तो एक बार मैच कर लूं, है ना। आंसर मैच करना बड़ा अनिवार्य है भैया, क्योंकि हम तो एक इंसान हैं, इंसान से गलती हो सकती है सर जी, है ना। तो भैया अपन यहाँ 4.4 का क्वेश्चन नंबर 16, one by four, three one minus one, one three one minus one, one three, क्या बात है, मजा आ गया जीशान, परफेक्ट, बिल, बिल्कुल सही आया आंसर। ठीक है, डन। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, 17, जल्दी से पढ़ते हैं sir. Let A be a non singular square matrix. बेटा अगर आपको ध्यान हो तो नॉन सिंगुलर स्क्वायर मैट्रिक्स क्या होता है, थोड़ा सा याद दिला देता हूं। इंपॉर्टेंट थ्योरम्स वाला एक वीडियो आया होगा, उसमें 3 या 4 थ्योरम्स मैंने समझाए थे आपको, वही है। देखो मान के चलो हमारे पास कोई एक मैट्रिक्स ए है और ये कह रहा है थ्री बाय थ्री का है, ठीक है, तो अपन थ्री बाय थ्री का मैट्रिक्स लिख देते हैं, जैसे A one one, A one two, A one three, ठीक है, yes sir, A two one, A two two और ए टू थ्री, ठीक है, A three one, A three two और ए थ्री थ्री। तो ये हो गया बेटा अपना एक मैट्रिक्स थ्री बाय थ्री का, ठीक है, अपन ने लिख लिया, स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लिया उसकी, ठीक है सर। अब पता वो क्या कह रहे हैं, नॉन सिंगुलर, देखो ध्यान से सुनना, अगर हम इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकालें और ये आ जाए जीरो के इक्वल, और ये आ जाए जीरो के इक्वल, तो इसको बोला जाता है कि भैया ए का इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। क्या बोला जाता है? ए का इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है, A inverse will not exist, will not, तुम्हारा रिवीजन करा रहा हूं मैं, विल नॉट एग्जिस्ट, ठीक है सर, है ना, A inverse will not exist. Okay भैया, एस आएगा कि नहीं आएगा भाई, मेरी अंग्रेजी थोड़ी सी कमजोर है, देख लेना, ठीक है। अब इसको बोला जाता है ए इज सिंगुलर। क्या बोला जाता है? ए इज सिंगुलर, एक सिंगुलर मैट्रिक्स है। हाँ, अगर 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 आप ए का डिटर्मिनेंट निकालो वो जीरो के इक्वल ना आए, मतलब वो जीरो नहीं आए, तो हम कहते हैं A inverse exist. A inverse क्या करेगा भैया? एग्जिस्ट करेगा, और ए को नॉन सिंगुलर बोलते हैं। A is non singular square matrix, ठीक है। तो यहां नॉन सिंगुलर स्क्वायर मैट्रिक्स मतलब ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, ये वाला नॉन सिंगुलर, इसकी बारी, इसकी बात हो रही है, ठीक है, डन सर। चलो आप बात करते हैं आगे, अब सुनते जाना।
यहां बात हो रही है कि हमें निकालना है फाइंड द वैल्यू ऑफ, ध्यान से सुनना बेटा, फाइंड, ये नई चीज है आपको बता देता हूं, याद कर लेना, बिल्कुल लर्न कर लेना। फाइंड एडजेसेंट, ऐसे, ऐसे मैट्रिक्स का एडजेसेंट ए, ऐसे मैट्रिक्स का, इस वाले मैट्रिक्स का मतलब ए का एडजेसेंट ए निकालो और उसका बेटा डिटर्मिनेंट निकालो। अगर ऐसी कंडीशन आ जाए एडजेसेंट, देखो ए है एक मैट्रिक्स, उसका एडजेसेंट निकाल के उसका डिटर्मिनेंट निकालना है, एडजेसेंट ए निकाल के उसका डिटर्मिनेंट निकालना है। मेरी बात कान खोलकर सुन लो, तो आपको कुछ नहीं करना, एक छोटी सी चीज है। क्या सर? एक छोटी सी चीज, क्या? आपको इस ए पे डिटर्मिनेंट लगाना है। क्या लगाना है? ए पे डिटर्मिनेंट लगाना है। और सर ये इक्वल टू बोला है, और सर ऊपर लिख देना है एन माइनस वन, खत्म। ऊपर लिख देना है एन माइनस वन, मतलब सर एन बेटा ये होगा थ्री बाय थ्री का है ना ऑर्डर, हाँ सर, तो एन थ्री होगा, तो determinant of A three minus one, यानी आंसर आएगा डिटर्मिनेंट ऑफ ए की power two, this will be our answer. इसका आंसर बेटा ये आएगा, तो one two, B option is the correct one, ठीक है, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। याद कर लेना बेटा, अगर आपसे एक मैट्रिक्स ए दिया जाए जो नॉन सिंगुलर हो, जो इस वाली कंडीशन को फॉलो करेगा, और आपसे बोला जाए उस ए मैट्रिक्स के एडजेसेंट का डिटर्मिनेंट निकालो, कुछ नहीं करना बेटा, डिटर्मिनेंट ऑफ ए लिखकर एन माइनस वन लिख देना पावर में। एन क्या होगा? एन होगा order of the matrix A. A order क्या है बेटा? थ्री है, तो थ्री पावर आ जाएगा थ्री माइनस वन, यानी ए मैट्रिक्स, सॉरी हाँ, मैट्रिक्स ए का डिटर्मिनेंट की पावर टू आंसर, ठीक है, तो ये आंसर हो जाएगा। जल्दी से कॉपी कर लो, ये चीज दिमाग में रखना बेटा, एक लॉज है, रूल्स हैं, आप कुछ भी कह लो, लॉज कह लो, रूल्स कह लो, पर जो भी चीज आपको याद रखनी है, ठीक है, डन। चलो आगे चलते हैं, moving on to next question number 18, इसको इरेज करो। If A is an invertible matrix of order 2, वो ये कह रहे हैं कि एक मैट्रिक्स ए है, ए कैसा होगा? ऑर्डर 2 का है, तो मतलब A one one, A one two, A two one, A two two, खत्म। ऑर्डर 2 तो यही होता है, ठीक है सर। और ये इन्वर्टेबल है, मतलब ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। इन्वर्टेबल का मतलब इस मैट्रिक्स का इनवर्स होगा, है ना, मतलब ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है। नॉन सिंगुलर, भैया नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स जो होते हैं उन्हीं का तो इनवर्स होता है। तो हम कह सकते हैं कि सर अगर हम डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालेंगे तो नॉट इक्वल टू जीरो आएगा, इसीलिए यहां पर ए इनवर्स इसका एग्जिस्ट करेगा। ये एक नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स होगा। चीजें आपको याद करनी पड़ेंगी, ठीक है, चीजें आपको याद करनी पड़ेंगी, दिमाग में रखनी पड़ेंगी, ठीक है। Then determinant A inverse is equal to, भैया वैल्यू निकालनी है डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स, आपको वैल्यू निकालनी है डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स।
ठीक है, इसकी आपको वैल्यू निकालनी है। डन। अब ये कैसे निकालोगे, इसको ऐसे भी लिखते हैं डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स, इसको ऐसे भी लिखते हैं, ठीक है। अब ये कैसे आएगा, सुनते हैं ना, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। शुरुआत कैसे करनी है, देखो मेरी बात सुनो। अगर मैं आपसे कहूँ एक अपने पास ए है और अपने पास ए इनवर्स है, अगर हम ए मैट्रिक्स का उसी के इनवर्स से मल्टीप्लाई करें तो आपको रटवा दिया मैंने, लर्न करवा दिया, आइडेंटिटी मैट्रिक्स आई आ जाता है। इतनी बात क्लियर है, आपको पता होना चाहिए। हाँ सर, है ना, वी नो, यहां लिख दो भैया वी नो, यहां से ऐसे शुरुआत होगी इस क्वेश्चन की। वी नो दैट एक मैट्रिक्स ए उसी के ए के इनवर्स के साथ अगर ए का मल्टीप्लाई कर दें तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ जाता है, ठीक है। अब दोनों तरफ क्या करें अपन, डिटर्मिनेंट ले लेंगे, taking determinant both sides, taking determinant both sides, ठीक है, दोनों तरफ डिटर्मिनेंट लगा दो। अब सुनते हैं ना, डिटर्जेंट नहीं डिटर्मिनेंट, यहां ए इंटू ए इनवर्स में डिटर्मिनेंट लगा दिया, आई में भी डिटर्मिनेंट लगा दो, आई आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता। अब एक बात ध्यान रखना, जब भी एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स को आप डिटर्मिनेंट निकालोगे तो वो आंसर वन आएगा, उसका आंसर हमेशा वन आता है। करके देख लो, देखो करके दिखाऊं, देखना, जैसे अपन ने वन जीरो जीरो वन, ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट है, ठीक है। चलो ये निकालते हैं। तो बेटा वन वन जा वन, जीरो जीरो जा जीरो, माइनस करोगे तो क्या आएगा वन। देखो डिटर्मिनेंट वन आया। आइडेंटिटी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट वन होता है, याद रखना ये चीजें बेटा, तुम्हें बहुत हेल्प करेंगी, मजा आएगा मैथ्स करने में अगर तुम ये सारी चीजें याद रख सके तो। अब देखो जब भी डिटर्मिनेंट के अंदर दो चीजें आ जाएं या दो आ, आप कह सकते हो मैट्रिक्स आ जाएं, जैसे ए इंटू बी का डिटर्मिनेंट क्या हो सर, ए इंटू बी का डिटर्मिनेंट हो, तो बेटा इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, A determinant into B determinant, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। डिटर्मिनेंट क्या होता है कि स्प्लिट हो जाता है, ये प्रॉपर्टी ऑफ डिटर्मिनेंट है। तो सर एक हो गया ए और दूसरा हो गया ए इनवर्स, तो इसको अपन ऐसे लिख सकते हैं ए का डिटर्मिनेंट अलग और बेटा ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट अलग, ठीक है। ए का डिटर्मिनेंट, ए का ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट अलग अलग लिख दिया अपन ने। इक्वल टू में बेटा इसका आपको पता ही है, मैंने अभी बता दिया, ये वन आएगा। इतनी बात क्लियर है? यस सर। अच्छा अपन को वैल्यू किसकी निकालनी है बेटा दोस्त, अपन को वैल्यू इसकी निकालनी है डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स। तो अगर मैं तुमसे कहूं कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स तो अपने पास आ गया, तो क्या करें, इसको वहां भगा दो। तो sir determinant of A inverse is equal to one, ये मल्टीप्लाई में दोनों तो ये उधर जाएगा, डिवाइड होगा one upon determinant of A. तो बेटा ये आंसर आ गया, ये आंसर आ गया। तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं वन अपॉन ए का determinant is D E T A, determinant of A. ये आंसर आ गया बी वाला ऑप्शन, ठीक है दोस्त। So this is correct answer. जल्दी से देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यूज में ये बहुत पूछा जाता है, ठीक है, एमसीक्यूज में ये बहुत पूछा जाता है। आगे चलते हैं, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, ठीक है।
खत्म हो गए क्वेश्चंस, यही तो थे। So we are ending this session now. इस सेशन, इस वीडियो का भैया अंत हो गया है, है ना। और हमने क्या करा बेटा, हमने एक्सरसाइज 4.4 को किल कर दिया, मार दिया। अब जो नेक्स्ट टॉपिक आएगा it will be applications and usage of determinants in daily life. Daily life या ऐसे कुछ कॉमन क्वेश्चंस आते हैं, बहुत अच्छे हैं, मतलब अब आएगा अच्छा टॉपिक एक, है ना। और वो बेसिकली डिपेंड करता है अपना टॉपिक, आप कह सकते हो लीनियर इक्वेशंस पे बेस्ड रहेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो आपको बड़ी जल्दी मिल जाएगा, जल्दी से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। साइनिंग ऑफ जाने से पहले Magnet Brains ऐसे ही बेटा आपको प्रोवाइड कराता रहेगा 100% free of cost high quality educational videos of K twelve, यानी किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक all subjects of CBSE board English medium. हमारे टीचर्स, हमारे फैकल्टीज, हमारी टीम पूरी पढ़ाती है आपको free of cost high quality educational videos के द्वारा। सारे सब्जेक्ट्स के सारे सिलेबस को हम कंप्लीट कराते हैं डिटेल में, अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए Magnet Brains हिंदी मीडियम की टीम काम कर रही है हिंदी मीडियम यूट्यूब चैनल पर, जिसमें सिक्स से लेकर twelfth Hindi medium, UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board, इन पांच स्टेट बोर्ड्स के हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए हमारी हिंदी मीडियम की टीम पूरी तरह से दिन रात काम कर रही है, प्रोवाइड करा रही है hundred percent free of cost of free of cost hundred percent high quality education of all subjects. इसीलिए बेटा हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी निराश नहीं हो, आप भी बढ़िया तैयारी कर सकते हैं, कोई पैसा नहीं देना है आपको, ठीक है। अगर नोट्स की बात करें तो बच्चा six to twelve English medium, six to twelve Hindi medium वाले बच्चे ऑल सब्जेक्ट्स के नोट्स हमारे पास से, हमारी वेबसाइट से, एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं फिर बोलना चाहता हूं, English medium and Hindi medium दोनों मीडियम्स के नोट्स हमारे पास पीडीएफ ई फॉर्मेट में है, ई बुक्स और E-Notes के फॉर्मेट में। आप डाउनलोड करने के लिए हमारी वेबसाइट चेकआउट कर सकते हैं www.magnetbrains.com। कुछ ऐसी वेबसाइट दिखेगी, ग्रैब E-Notes पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो। एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से मिल जाएगी, ग्रैब E-Notes पे क्लिक करना, गूगल प्ले स्टोर पे आपको ऐप मिल जाएगी। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then happy learning, take care, bye.